यूपी सरकार में उन्हें एक डिप्टी सीएम जैसा बड़ा पद मिला हुआ है ऑलरेडी, और अगर वो समाजवादी पार्टी में जाते हैं तो कहीं ना कहीं उनकी राजनीति यहाँ पर खत्म होती हुई भी नजर आ सकती है। भारतीय जनता पार्टी का जो कद है वो काफ़ी मजबूत है, निकाय चुनाव में भी एक बड़ी जीत हासिल कर सकती है पार्टी, और लोकसभा चुनाव में क्या होगा हालांकि वो वक्त बताएगा, लेकिन फिलहाल दावेदारी काफ़ी मजबूत है, सीटों में हालांकि कमी आ सकती है।
नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका खास प्रोग्राम आमने सामने में। आज का मुद्दा अगर देखा जाए तो केशव प्रसाद मौर्य है। केशव प्रसाद मौर्य के बयान का समर्थन करते हुए akhilesh yadav दिखाई दिए और akhilesh yadav के बयान का समर्थन करते हुए केशव प्रसाद मौर्य। अब इसके बाद कयासों का बाजार लगातार गर्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके बाद साफ तौर पे कहा जा रहा है कि केशव प्रसाद मौर्य तो कहाँ एक समय पर सपा में जाने वाले थे, क्या दोबारा से वो समय नज़दीक तो नहीं आ गया? क्योंकि कहीं ना कहीं देखा जाए तो नगर निकाय के चुनाव और सबसे अहम लोकसभा के चुनाव है, उससे पहले यही होता है कि किसी पार्टी का नेता किसी पार्टी में जाता है और दूसरी पार्टी को नुकसान जरूर कराता है। तो यहाँ पर केशव प्रसाद मौर्य akhilesh yadav के साथ लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं और खास करके वो नेता जरूर पार्टी छोड़ता है जो किसी और नेता की लगातार यहाँ पर टांग खींचता हुआ नजर आता है, तंज कसता हुआ नजर आता है। देखा जाए तो केशव प्रसाद मौर्य यहाँ पर akhilesh yadav पर लगातार तंज कसते नजर आते हैं और akhilesh yadav भी। अब यहाँ पर जो उस बयान का समर्थन किया गया है और उस पर yogiaaditynath के बयान भी सामने आए तो कहीं ना कहीं कयासों के बाजार अब लगातार गर्म हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर akhilesh yadav ने पहले भी कहा था कि अगर केशव प्रसाद मौर्य अपने विधायक और अपने साथियों को लेकर सपा में आएंगे तो उन्हें मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। लेकिन बात रही मुख्यमंत्री की, मुख्यमंत्री के चुनाव तो 2027 में होने हैं अब विधानसभा के, क्योंकि 2022 में ही हुए। लेकिन अब यहाँ पर लोकसभा चुनाव है और अभी डिप्टी सीएम है केशव प्रसाद मौर्य, उससे बड़ा पद यहाँ पर कहीं ना कहीं दिया जा सकता है अखिलेश की तरफ से केशव प्रसाद मौर्य को, इस तरीके के यहाँ पर कयास है। लेकिन देखा जाए तो चाचा शिवपाल को भी बड़ी जिम्मेदारी, बड़ा पद देने की बात की जा रही थी, लेकिन उन्हें भी वही जिम्मेदारी मिली जो बाकी के 15 लोगों को मिली है, जो राष्ट्रीय महासचिव का पद है। तो यहाँ पर उन्हें जब आगे नहीं बढ़ाया गया तो केशव प्रसाद मौर्य को कौन सा आगे बढ़ाया जा सकता है, ये सवाल यहाँ पर बना हुआ है। तो इसी सवाल को लेकर हमारे साथ कपिल यहाँ पर मौजूद है, उनसे भी जानकारी लेंगे कि केशव प्रसाद मौर्य लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं और अगर देखा जाए तो कपिल, आप लगातार केशव प्रसाद मौर्य पर रिपोर्ट साझा कर रहे हैं दर्शकों के साथ, तो क्या कुछ जानकारी अभी तक सामने आई है और जो कयास यहाँ पर लगाए जा रहे हैं उनके सपा में जाने के, तो क्या इस पर कुछ ना कुछ सच्चाई है?
देखिए, केशव प्रसाद मौर्य की अगर बात करी जाए तो इस तरीके के जो दावे किए जा रहे हैं, लेकिन इसके पीछे की अगर सच्चाई जानने की कोशिश की जाए तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ होने वाला है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी में यूपी सरकार में उन्हें एक डिप्टी सीएम जैसा बड़ा पद मिला हुआ है ऑलरेडी, और अगर वो समाजवादी पार्टी में जाते हैं तो कहीं ना कहीं उनकी राजनीति यहाँ पर खत्म होती हुई भी नजर आ सकती है, क्योंकि वहाँ पर आजम खान है, वहाँ पर स्वामी प्रसाद मौर्य का पहले ही कद बढ़ा दिया गया है, शिवपाल यादव है, तो मुझे नहीं लगता कि वो समाजवादी पार्टी में जाने जैसा जो है वो सोच भी रहे होंगे।
देखिए वो बात तो हो सकती है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर देखा जाए जिस बयान की वजह से यहाँ पर कहा जा रहा है कि अखिलेश ने केशव प्रसाद मौर्य का समर्थन किया, केशव प्रसाद मौर्य ने अखिलेश का समर्थन किया, तो जो बयान है यहाँ पर अगर उस बयान की चर्चा की जाए तो उसमें कितनी सच्चाई लगती है कि यहाँ पर एक नॉर्मल एक बात अपनी रखते नजर आए केशव प्रसाद मौर्य, या फिर सच में उन्होंने यहाँ पर समर्थन किया जनगणना को लेकर?
बिल्कुल, जातिगत जनगणना को लेकर जो बयान दिया गया था, मुझे लगता है कि दोनों की ऐसी सोच थी जो एक ही वक्त पर नजर आई। हम अगर akhilesh yadav की बात करी जाए तो वो लगातार सरकार के खिलाफ तंज कस रहे हैं, वो कह रहे हैं कि ये कोई नई चीज़ नहीं है, ये पहले से होता आ रहा है। हालांकि अभी फिलहाल की अगर बात करी जाए तो इसकी मांग तेजी से बढ़ने लगी है। केशव प्रसाद मौर्य ने भी उसी वक्त पर जो है जो उन्हें सही लगा उन्होंने बोला। तो इस आधार पर, इन कयासों पर यह कहना कि वो समाजवादी पार्टी में शामिल हो जाएंगे, इस तरह की बातें मुझे लगता है कि बेबुनियाद हैं। और आने वाले जो चुनाव है उसमें साफ तौर पर यह देखा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी का जो कद है वो काफ़ी मजबूत है। निकाय चुनाव में भी एक बड़ी जीत हासिल कर सकती है पार्टी, और लोकसभा चुनाव में क्या होगा हालांकि वो वक्त बताएगा, लेकिन फिलहाल दावेदारी काफ़ी मजबूत है। सीटों में हालांकि कमी आ सकती है, लेकिन मजबूत काफ़ी है।
आ, लेकिन आपने यहाँ पर ये बात रखी कि केशव प्रसाद मौर्य ऑलरेडी इतने बड़े पद पर है, डिप्टी सीएम पद पर, लेकिन akhilesh yadav का वो बयान जो बार बार सामने आता है कि आप कुछ विधायक, कुछ कार्यकर्ता, नेता अपने साथ लेकर आइए, हम आपको मुख्यमंत्री बना देंगे। जिनकी पार्टी खुद स्टेबल नहीं है वो यहाँ पर केशव प्रसाद मौर्य को मुख्यमंत्री बनाने की बात कर रही है। लेकिन चुनावों की बात की जाए तो दो हज़ार सत्ताईस में चुनाव होंगे, लेकिन उससे पहले लोकसभा के चुनाव है, अगर एक प्रतिशत भी अंदाजा लगाया जाए कि केशव प्रसाद मौर्य लोकसभा चुनावों से पहले अखिलेश के साथ जाते हैं तो कौन सी बड़ी जिम्मेदारी दे पाएंगे, क्योंकि चाचा शिवपाल को भी दे रहे थे और यहाँ पर सबके बराबर उन्हें कर दिया, तो केशव प्रसाद मौर्य को क्या देंगे?
देखिए, केशव प्रसाद मौर्य की अगर बात करी जाए तो पल्लवी पटेल ने उन्हें सिराथू सीट से हराया था, और वाकई में अगर उनके साथ इतना जनसमर्थन है जिस तरीके से akhilesh yadav ये बयान देते हुए नजर आए थे कि अगर वो अपने तमाम समर्थकों के साथ, चाहे वो विधायक हो, वो अगर पार्टी में आ जाते तो उन्हें मुख्यमंत्री जैसा पद दे दिया जाएगा। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर akhilesh yadav को अपॉर्चुनिटिस्ट कहा जा सकता है, क्योंकि वो ये चाह रहे हैं कि केशव प्रसाद मौर्य आए, सरकार बनाएं और उस सत्ता की मलाई कहीं ना कहीं akhilesh yadav यहाँ पर खाने के लिए आतुर नजर आ रहे हैं। तो मुझे लगता है कि ये सिर्फ कयास है और इसको लेकर akhilesh yadav बयान जरूर दे रहे होंगे, लेकिन इस बारे में कितनी सच्चाई है, जहां तक राजनीति की बात करी जाए या फिर कयासों के आधार पर बात करी जाए या फिर जिस तरीके से हम रिपोर्ट लगातार दिखा रहे हैं उसकी बात करी जाए, तो मुझे लगता है आने वाले वक्त में ऐसा कुछ होता हुआ नहीं दिखाई देगा।
आ, लेकिन यहाँ पर अगर यूपी की सियासत को लेकर लगातार बातचीत हो रही है तो यहाँ पर एक और ये सवाल रहेगा कि जिस तरीके से यहाँ पर जो गौतम अडानी है वो इस वक्त लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं, यहाँ पर akhilesh yadav भी अब उन पर मोर्चा खोलते नजर आए हैं और यहाँ पर राहुल गांधी ने yogiaaditynath पर इल्जाम लगा दिए थे, तो क्या लगता है कि क्या इस चीज़ का फायदा यहाँ पर आने वाले दो हज़ार चौबीस के चुनावों में किसको होगा और क्यों होगा?
देखिए, एक विपक्ष की सबसे बड़ी समस्या है कि कोई अगर मुद्दा होता है तो वहां पर पूरा विपक्ष एक साथ नहीं हो पाता। हमने पहले भी देखा और आज भी देखा कि जिस तरीके से सदन में एक तरफ कांग्रेस मांग कर रही थी कि सदन को स्थगित कर दिया जाए और तमाम तरह की जो जो कानूनी लड़ाई है वो उसकी मांग कर रही थी। दूसरी तरफ टीएमसी जो है वो साथ देती हुई कांग्रेस का नजर नहीं आ रही थी। तो ये माना जा सकता है कि विपक्ष जो है वो कहीं ना कहीं एक बड़े मुद्दे से भटकता नजर आ रहा है। akhilesh yadav जरूर बयान दे रहे हैं, लेकिन क्या इससे हम ये मान लें कि विपक्ष एक साथ आएगा? और ये भी हम लोग लगातार देखते हैं कि जब चुनाव आता है, चुनाव से पहले नरेंद्र मोदी एक ऐसा बड़ा ऐलान करते हैं, उसके बाद जनता इन तमाम छोटे मुद्दों को भूल जाती है। अभी की अगर बात करी जाए तो वापस अडानी के शेयर बढ़ना शुरू हो गए हैं, 22 से वो 17वें स्थान पर पहुंच गए हैं। निर्मला सीतारमण ने कहा था कि कोई डरने वाली बात नहीं है। बैंक्स लगातार ये कह रहे हैं कि भाई ऐसा कुछ गड़बड़ नहीं हुआ है, जो रीपेमेंट की बात है वो लगातार लोन के जो रीपेमेंट होती है वो लगातार चुका रहे, ब्याज भी चुका रहे अडानी। तो यहाँ पर सरकार जिस तरीके से आक्रामक नजर आ रही है, कहीं ना कहीं विपक्ष की फजीहत लगातार बढ़ रही है, विपक्ष एकजुट नहीं हो पा रहा है और मुझे नहीं लगता है कि इसका फायदा जब चुनाव आएंगे तब akhilesh yadav, mayawati या कोई भी नेता उठा पाएगा।
आ, शुक्रिया यहाँ पर कपिल। लेकिन अगर देखा जाए कहीं ना कहीं तो अभी भी सवाल यही बने हुए हैं, क्योंकि केशव प्रसाद मौर्य लगातार अपनी अहम भूमिका लगातार निभाते हुए नजर आ रहे हैं और यहाँ पर यह भी माना जा रहा है कि अगर yogiaaditynath के साथ वो रहते तो इससे yogiaaditynath और केशव प्रसाद मौर्य दोनों को फायदा होता नजर आएगा। लेकिन चुनावों से पहले अगर यहाँ पर केशव मौर्य ने कोई भी बड़ा कदम उठाए, खिलाफ भी जाते नजर आए, तो कहीं ना कहीं akhilesh yadav को यहाँ पर फायदा हो सकता है। और केशव प्रसाद मौर्य क्यों ही खिलाफ जाएंगे, ये सवाल लगातार यहाँ पर बना हुआ है, क्योंकि अगर देखा जाए यहाँ पर तो साफ तौर पे कहा जा रहा है कि akhilesh yadav यहाँ पर पूरी कोशिश करेंगे कि जो बड़े लोग हैं यहाँ पर योगी सरकार में वो उनके साथ आए और यहाँ पर कहीं ना कहीं एक पद और एक जिम्मेदारी का लालच जरूर akhilesh yadav देंगे, जिस तरीके से शिवपाल सिंह यादव को भी मिला और उन्हें कोई बड़ी जिम्मेदारी नहीं दी गई, सबके बराबर उन्हें एक पद दिया गया। तो अगर लोगों में दिमाग है, अपनी अपनी मान सकते हैं, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ज़रूर पार्टी को नहीं छोड़ेंगे। लेकिन अब आपकी क्या राय है कि क्या केशव प्रसाद मौर्य को सच में yogiaaditynath की सरकार छोड़ देनी चाहिए और छोड़नी चाहिए तो क्यों, इस पर राय जरूर दें और बाकी इसी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।